हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो माई यूटूब चैनल, इस वीडियो में 30 प्लस मोस्ट इंपर्टेंट जी के कोश्चेन है, जो एक्साम के लिए भेरी भेरी इंपर्टेंट, फास्ट कोश्चेन, इन हुच स्टेइट आराकुभेली इस लोकेटेट, आराको घाटी किस राज्य जो में स्थी थे, अंध्रप्रदेश, अप्शन B is correct, आराको घाटी अंध्रप्रदेश में स्थी थे, आराको घाटी एक हील स्टेशन है और विशाका पत्वनम डिस्ट्रिक्ट में स्थी थे, आराको भेली को अंध्रप्रदेश का उटी भी कहा जाता है, next question, which one of the following animals is called farmer's friend निन्मलकित में से किस जानबार को किशन मित्र कहा जाता है, आर्थवर्म, option B is correct, आर्थवर्म और केच्वा को किशन मित्र कहा जाता है, very very important question, next question, in which state is the Dalhousi Hill Station located, Dalhousi Hill Station किस राज्यो में स्थी थे, हिमाचल ट्रदेश, option D is correct, Dalhousi Hill Station, state हे, हिमाचल प्रदेश, और डिस्टिक्ट हे, चमबा डिस्टिक्ट, Dalhousi Hill Station, हिमाचल प्रदेश के, चमबा डिस्टिक्ट में स्थी थे, next question, Washington DC is situated on the banks of Hooch River, Washington DC किस नोधी के किनारे स्थी थे, पोटोमेक, option A is correct, Washington DC, पोटोमेक नोधी के किनारे स्थी थे, और United States का केपिटल हे, Washington DC, next question, London is situated on the banks of Hooch River, London किस नोधी के किनारे स्थी थे, तेम्स, option C is correct, United Kingdom का केपिटल हे, London, और London, तेम्स नोधी के किनारे स्थी थे, और तेम्स रिवार, United Kingdom का second longest river, next question, Where is the National Institute of Nutrition located, राष्ट्रिय पोशन संग्स्तान कहा स्थी थे, हाज्राबाद, option D is correct, राष्ट्रिय पोशन संग्स्तान हाज्राबाद में स्थी थे, next question, Who is popularly known as Frontier Gandhi in India, भारत में शिमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है, अब्दुल गफ़र खान, option C is correct, अब्दुल गफ़र खान को शिमांत गांधी के नाम से जाना जाता है, अब्दुल गफ़र खान को फकरी याब गन, बाच्छा खान, बाच्छा खान, और Frontier गांधी के नाम से भी जाना जाता है, अब्दुल गफ़र खान को भारत मिला था, 387 में, और खुदय खिदमद्गार की संगस्थापक भी अब्दुल गफ़र खान, नेक्स्ट कोशेन, Which is the largest Tiger Reserve in India, भारत को सबसे बड़ा बाग अभेरन न कौन सा है, नागर्जुन, option A is correct, नाशम डिस्टिक्ट, महभूप नगल डिस्टिक्ट और नालगुंडा डिस्टिक्ट, टोटल फाइब डिस्टिक्ट में, नागर्जुन्षागर टाइगर रिजर्ब स्थी थे, नागर्जुन्षागर टाइगर रिजर्ब स्थापित हुआता, 1983 में, और टोटल एरिया है 3728 स्क्वार किलोमीटर नेक्स्ट कोश्यन फूच्छ एमंग दा फॉलिंग इस दा सक्रेट बूक अब बुद्धी जम नेनमलकित में से बोध्ध धर्म की पवित्र पुष्टक कांशी है दा शुत्रस अप्शन A is correct बुद्ध धर्म की पवित्र पुष्टक है शुत्र नेक्स्ट कोश्यन नेनमलकित में से इसाय धर्म की पवित्र पुष्टक कांशी है दा बाइबल अप्शन B is correct बाइबल है इसाय धर्म की पवित्र पुष्टक नेक्स्ट कोश्यन फूच्छ एमंग दा फॉलिग इस दा सेक्रेट बुक अब हिंदुईजम नेन मलेकित में से हिंदु धर्म की पवित्रपुस्तक कंशी है। दा बैद ऊस ओप्शन C is correct बैध हे हिंदु धर्म की पवित्रपुस्तक। Next question. Which among the following is the sacred book of Islam? Islam की पवित्र पुस्तक कन सी है? The Quran and Hadith. Option D is correct. Quran और Hadith है Islam धर्म की पवित्र पुस्तक. Next question. Which among the following is the sacred book of Sikhism? निन्मलकित में असे Sikh धर्म की पवित्र पुस्तक कन सी है? Guru Granth Sahib. Option A is correct. Guru Granth Sahib है Sikh धर्म की पवित्र पुस्तक. Next question. Which is the sacred book of Judaism? यहोदि धर्म की पवित्र पुस्तक कन सी है? The Torah. Option B is correct. Torah है यहोदि धर्म की पवित्र पुस्तक. Next question. What is the sacred book of Zionism? जोइन धर्म की पवित्र पुस्तक कन सी है? आगम लिटेराचार Option C is correct आगम शाहित्त है जोईन धर्म की पवित्र पुस्तक Next question, what is the sacred book of Jorwastrianism? पाश्री धर्म की पवित्र पुस्तक कान सा है? आबिस्ता Option D is correct आबिस्ता है पाश्री धर्म की पवित्र पुस्तक Next question, what is the age of the sun? सुर्यों की आयू कितनी है? 4.6 billion years Option D is correct Next question, आमदाबादी सीचुएटेड अन दा बैंक अफ फुच रिवेर आमदाबाद किस नोदी के किनार स्थी थे? शाबरमोती Option A is correct आमदाबाद शाबरमोती नोदी के किनार स्थी थे? गुजराट के एक सीटी है आमदाबाद गुजराट हाई कोट का सीट आमदाबाद में स्थी थे? आमदाबाद को मैंचेस्टर ओफ इंडिया भी कहा जाता है सुर्दार बॉलबभाई पैटेल इंटरनेशनल लेयर पोर्ट शर्दर पाटल उनिवर्सिटी आमदाबाद में स्थी थे? नेक्स्ट कोशन फुच रिवार इस नोन एज दा स्वरो अब बिहार किस नोदी को बिहार का दुख कहा जाता है? कोशी अप्शन A is correct कोशी नोदी को बिहार का दुख कहा जाता है? कोशी नोदी को सोर्स है शनकोशी अरून हतामूर और लोकेषान है थविनघड नेपाल कोशी नोदी को सोर्स थविनघड नेपाल में स्थी थे? नेक्स्ट कोशेन WHO was the chairman of 7th Central Pay Commission 7th Central Pay Commission के अध्धmek्ष कन थे? अशोग कुमार माथूर option A is correct सेबेंथ पे कोमिशन के चेर्मेन है जास्टिस अशोक कुमार माथूर और सेक्रेटारी है मीना अग्रवल नेक्स्ट कोशेन हैन नाशानल एडुकसान डे इस अबजार्ब्ड राष्ट्य शिक्षा दिवस कब माने आ जाता है 11 नवंबर आफ्षान डी इस कारेक्ट राष्ट्य शिक्षा दिवसे 11 नवंबर मौलाना अबुलकला माजात के बार्थ एनिवार्सरी राष्ट्य शिक्षा दिवस के रूप में माने आ जाता है मौलाना अबुलकला माजात फास्ट एडुकसान मिनिस्टर आफ इंडिबेंट इंडिया Next question. In which year the famous Chicago speech was given by Swami Vivekanand? Swami Vivekanand द्वारा प्रशिद्ध Chicago भासन किस बर्स में द्या गया था? 1893. Option B is correct. Chicago speech date हे 11th September 1893 और लोकेशान हे Chicago, America. Next question. Where is the headquarters of World Bank located? विश्व बैंक का मुख्याल कहास्थी थे? Washington D.C. Option C is correct. July 1944 में World Bank स्थापित हो था और World Bank Headquarters हे Washington D.C. World Bank First President हे यूजिन मेर. Next question. What is the highest mountain peak of Western Ghats of India? भारत के पोश्ची में घाटो की सबसे उची परवच्चोटी कान सी हे? अन्नामोदी. Option A is correct. अन्नामोदी चोटी केरला मस्थी थे. और ये Western Ghats और South India का highest peak भी हे. स्काउचाई हे 2695 मीटर्स. Next question. Which of the following politician was the chief minister of two Indian states? निन्मलकित में से कौन से राजने अता दो भारती और राज्यो की मुख्य मंत्री थे? अन्डी तिबारी. Option A is correct. नारायान दथ तिबारी उत्तर प्रदेश और उत्तर रखंड के चीप मिनिस्टर थे. एन्डी तिबारी उत्तर प्रदेश के तीन बर चीप मिनिस्टर थे और उत्तर रखंड के एद बर चीप मिनिस्टर थे. Next question. Who was the first woman chief minister of उत्तर प्रदेश? उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्य मंत्री कौन थे? सुचता क्रिपलानी. अप्शने is correct. सुचता क्रिपलानी. उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्य मंत्री. और उत्तर प्रदेश की चोथी मुख्य मंत्री. Next question. राष्ट्य महिला आयोक का गठन कीज़ बर्ष की आगया था? 31st January 1992. आप्शने is correct. राष्ट्य महिला आयोक गठित हुआता 1992 में. और हैटक्वाटर से नियो देली. प्रथम अध्दक साथी जयनती पतनायोक. Next question. फू इस द अथर अप्धा हेरी पोटर बुक्स? हेरी पोटर पुस्तो के लेखक कन है? J.K. राउलिंग. अप्शन A is correct. J.K. राउलिंग का नाशनल्टी हे ब्रिटिश और बार्थ प्ले से एंगलन्ट. Next question. अल्ट्रेट नोबेल वस बर्न इन हुच कांट्री? अल्ट्रेट नोबेल का जन्म किस देश में हुआ था? स्वीदेन. अप्शन A is correct. अल्ट्रेट नोबेल का बर्थ प्ले से स्टोक्होम, स्वीदेन. स्वीदेन एक यूरूपियन कांट्री. स्वीदेन का के के पिटल हे? स्टोक्होम. नेक्स्ट कोशेन. वस एमंग देश फॉलिंग अनलाइज्ट डी अने फर दे फास्ट टैम? इन मलकित में से किसने पहली बार डी अने का अविश्टलेशन किया था? वर्शन एंड क्रीक. अप्शन D is correct. डी अने का अविश्कर हुआ ते 1953 में. नेक्स्ट कोशेन. वू इस दे फाउन्डर अफ वाल्मार्ट कुम्पाणी? वाल्मार्ट कुम्पाणी के संग स्थापक कन हे? शेम वाल्टन. अप्शन A is correct. वाल्मार्ट कुम्पाणी स्थापित हुआ ते 1962 में और संग स्थापक के शाम वाल्टन और हेटक्वाटर से बेंटन बिले और कंसस उस. झाल्मार्ट